उधर गाजियाबाद में कुत्तों के आतंक से लोग परेशान हैं। कुत्तों द्वारा बच्चों और बुजुर्गों का काटे जाने के मामले जो है लगातार सामने आ रहे। कई इलाकों में कुत्तों को लेकर डॉग लवर्स और पीड़ित लोगों के बीच विवाद की स्थिति भी उत्पन्न होती दिखती है। ताज़ा जो मामला है ये गाजियाबाद से सामने आया, जहां पौश इलाके राजनगर एक्सटेंशन की गुलमोहर सोसाइटी से ये पूरा मामला सामने आया, जहां समिति के ग्राउंड फ्लोर पर एक पार्क में खेलने गए पांच साल के मासूम बच्चे को पार्क में मौजूद कुत्ते ने काट लिया, जिसके बाद लोगों ने घटना की शिकायत करने सोसाइटी की ही रहने वाली कुत्तों की फीडिंग कराने वाली महिला के पास ये शिकायत लेकर पहुंचते हैं, जिसके बाद ये महिला जो है विवाद शुरू कर देती है, हंगामा शुरू हो जाता है। कुत्तों को फीडिंग कराने वाली महिला ने पुलिस की मौजूदगी के बावजूद कुत्ते को काटने की शिकायत करने वाले लोगों पर उससे और उसकी बेटी से अभद्रता का आरोप लगा दिया, जिसके बाद पीड़ित बच्चे के परिवार द्वारा घटना के लेकर शिकायत स्थानीय पुलिस से की गई और शिकायत के आधार पर पुलिस द्वारा एक मुकदमा नंदग्राम थाने में दर्ज किया गया है।
पाँच साल है और जब इसको ये पार्क में था, इसने कुछ भी बच्चे ने छेड़ा भी नहीं, कुछ नहीं करा, टीज नहीं करा। जैसे कहते हैं कि टीज करोगे आप तब वो आपको भाई बाइट करेगा, तो बच्चे ने ना टीज करा ना कुछ, बच्चा अपना प्ले कर रहा था।
तो जब आप शिकायत लेके उन महिला के पास गई तो क्या कुछ एक विवाद का ट्वीट भी सामने आ रहा है कि काफी देर तक गहमा गहमी और बहसबाजी होती रही।
और हाँ जी। हाँ जी। हाँ जी, तो जैसे ही हम हमें एक्चुअली इस लेडी के बारे में पहले से ही पता था कि ये जो है ना दूसरों पे मोलेस्टेशन का चार्ज लगा देती हैं, तो हमने पहले पुलिस को बुलाया। पुलिस को बुलाने के बाद हम उन पुलिस को लेके इनके साथ गए, तो हमने इनको बुलाया, सिक्योरिटी गार्ड को भेजा। तो जब जैसे ही सिक्योरिटी गार्ड आता है इन्हें लेके नीचे, तो ये बोलती हैं हाँ मैं हूँ मदर। तो मैंने कहा आपके जो है डॉग, आपकी बेटी डॉग लेके बैठी हुई थी और उनके आसपास भी डॉग्स थे, उनमें से एक डॉग ने इसको बाइट कर लिया। तो कहती है कि तो हमने थोड़ी बोला था कि बाइट कर लो, और जो है ऐसा तो कुछ नहीं होता। और फिर वो पुलिस के साथ पाँच।